बाजबा विदायक संजय सतेंद्र पाठक ने पुलिस को शिकायत की है कि उन्हें कुछ अग्यात लोगों से खत्रा है इस बीच विजय रागवगड के विदायक संजय पाठक के आधार काड का एड्रेस बदल कर उसे पंजाब मोहाली का बता दिया गया है इस मामले को देखक विदायक संजय सतेंद्र पाठक की सुरक्षा को लेकर बड़ा मामला सामने आया है विजय रागवगड से भाजबा विदायक संजय पाठक के आधार काड में एड्रेस बदल कर उसे पंजाब मोहाली का बता दिया गया है जानकाई लगते ही विदायक ने प्रक्रनर की पुछना कलेक्टर दिलीब कुमार से लेकर SP अभी जीत रंजन को देते हुए शिकायत सौपी है विधायक संजय पाठक ने इसे बड़ी साजिश बताते हुए कहा है कि मेरी कटनी जवलपूर साहिद भोपाल वाले निवास में कुछ अग्यात तत्वों द्वारा निगरानी की जा रही है वहीं अब अधार काड का एड्रस बदलने से उसका कोई 2 रुपयों किया जा सकता है संजय पाठक ने कहा है कि कटनी पुलिस का धन्यवाद उन्होंने पता लगा लिया है कि दिल्ली के व्यक्तियों द्वारा पूरे कारणा में को अंजाम दिया गया है लेकिन मैं स्पी कटनी से निवेजन करूँगा कि मेरे आधार काड में डले फर्जी एड्रस पर जाकर जाच करे वहीं अब मैं घर के बाकी सदस्यों के आधार कार्ड भी जाच करवा रहा हूं ताकि पता चल सके कहीं उनके आधार कार्ड में साथ छेड़ खानी तो नहीं हुई पूरे मामले पर कटनी अतिरिक्त पुलिस देक्षक संतोस डेहरिया ने बताया कि विजय रागवगड विधायक संजय पाठक से मिली शिकायत पर आधार कार्ड में बदलाव करने वाले को पता लगाया जा रहा है अधार कार्ड में मेरे जो पता है पाठक वाट कटनी का वो परिवर्तित करके जीरकपुर चंडिगड पंजाब का पता कर दिया गया यह जानकारी मुझे तब लगी जब बैंक वाले किसी कार से आये और उन्होंने अधार कार्ड की कॉपी मागई और अधार कार्ड को रीचेक करने के लिए बोला कि 6 मैने में एक बार अधार कार्ड को तत्काल सूचना मानी एस पी महदय गुदी मानी केलेक्टर महदय गुदी और एस पी ने इसमें पूरे विभाग को लगा के साइवर वाले डिपार्टमेंट को लगा के इसकी जाच कराई है यह पता बदलवाया जिसने भी है वो दिल्ली का कोई व्यक्ति है जिसने पता बद आप देख रहे हैं डखल न्यूर